अमेरिका और ब्रिटेन जैसे कई देशों में कोरोना महामारी को हराने के लिए वैक्सीन लगाई जा रही है, लेकिन ब्रिटेन में इस वायरस के एक नए प्रकार का पता चलने से वैज्ञानिक हैरान है। इस बीच भारत में एक ऐसे फंगस संक्रमण का पता चला है जो कोविड के मरीजों को निशाना बना रहा है। क्या है ब्लैक फंगस और इससे बचाव कैसे संभव है? आज कवर स्टोरी में इन्हीं सब बातों की पड़ताल। दिल्ली में कोरोना वायरस से उबरने वाले कुछ मरीजों में ब्लैक फंगस से इन्फेक्शन के मामले देखने को मिल रहे हैं। ब्लैक फंगस से होने वाले इस इन्फेक्शन को म्यूकरमाइकोसिस कहा जाता है। माना जाता है कि कोविड 19 के कारण इस फंगल इन्फेक्शन को बढ़ावा मिल रहा है। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक शुरुआत में इस तरह के मामले दिल्ली के सर गंगाराम अस्पताल में देखने को मिले थे। अब कुछ और अस्पतालों में भी इस साल ऐसे केस बढ़ने की बात सामने आई है, वो भी उन लोगों में जिन्हें कोरोना हो चुका है। वैसे तो म्यूकरमाइकोसिस के मामले कम देखने को मिलते हैं, मगर ये संक्रमण बहुत गंभीर होता है। सर गंगाराम अस्पताल के मुताबिक इससे संक्रमित आधे मरीजों की आंखों की रोशनी चली गई है। पर ये फंगल इन्फेक्शन कोरोना के बाद दूसरी सबसे बड़ी समस्या कैसे बन गया? इसी सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश की बीबीसी संवाददाता प्रज्ञा सिंह ने। कोविड का इलाज करने वाले consultant physician doctor Paras Gangwal से उन्होंने यही पूछा।
ये सब हमको बहुत पहले से पता है। जून जुलाई में भी इवन चाइना से हमारे पास रिपोर्ट थी कि ब्लैक फंगस जो कि मोल्ड होता है एज ए इन्फेक्शन उभर के आ रहा है कोरोना वायरस वाले पेशेंट्स में। ये फंगस कॉमनली हम सबके एनवायरनमेंट में it is all around always present. Black fungus अभी सबसे ज्यादा हमें हरास कर रहा है, वो म्यूकोरमाइकोसिस है। ये क्यों अभी हमारे लिए बड़ी समस्या बन गया? क्योंकि कोविड में तीन चार चीजें हमारे शरीर के साथ लगातार हो रही हैं। रोगों से लड़ने की शक्ति कम हो जाती है। दूसरा, कोविड के टाइम पे हम स्टेरॉइड यूज करते हैं, वो हमारी इम्यूनिटी कम कर देते हैं। तीसरा, जब हम स्टेरॉइड यूज करते हैं तो हमारी शुगर्स बढ़ जाती हैं। चौथा, हम कोविड वाले मरीजों में स्टेरॉइड यूज करते हुए इन्फेक्शन की रोकथाम के लिए एंटीबायोटिक्स यूज करते हैं। तो जब हम एंटीबायोटिक यूज करते हैं तो हम बैक्टीरिया को तो सप्रेस कर देते हैं, लेकिन फंगस को अपना, वो बोलते हैं ना, अपना परचम लहराने के लिए कोई कंपटीटर नहीं मिलता, तो फंगस आसानी से ग्रो हो जाती है। हमारे अधिकतर लोग इस बीमारी से या तो पीड़ित ना हो, उसकी रोकथाम कर पाए, या अगर उनको ये साइन सिम्टम्स आ रहे हैं तो वो उनको जल्दी पिक करें।
सर, इसी से जुड़ा मेरा अगला सवाल था कि इससे बचने के लिए हमें क्या एहतियात बरतना चाहिए, क्योंकि आजकल बाहर आना जाना, लॉकडाउन कहीं रहा नहीं, स्कूल्स भी कई जगह टेन प्लस टू के लिए खुल गए हैं, तो इससे हम कैसे बचें?
First being aware and alert, कि सावधान हो जाएं कि ये सिम्टम्स हैं तो हमें इग्नोर नहीं करने, और वो इतना बोन्स के अंदर तक ना जाए कि हमें बाद में बोन्स क्यूरेटाज कर करके बोन निकालनी पड़े, आपकी पूरी आई बॉल निकालनी पड़े, क्योंकि जहां जहां फंगस घुस जाती है उस ऑर्गन को डिब्राइड करना पड़ता है।
तो वहीं ब्रिटेन में लगभग दो लाख लोग कथित लॉन्ग कोविड बीमारी के शिकार हैं। इस बीमारी में कोविड से संक्रमित होने के तीन महीने बाद भी लगातार शरीर में कोई ना कोई समस्या बनी रहती है। कईयों के लिए ठीक होने के बाद भी ये बीमारी चिंता का सबब बनी हुई है। लॉन्ग कोविड के लिए अब तक ना कोई मेडिकल परिभाषा है और ना ही कोई और जानकारी।
नताली ने अफ्रीका में इबोला जैसी कई घातक महामारियों के दौरान फ्रंटलाइन डॉक्टर के रूप में काम किया है, लेकिन कोविड ने उन्हें काफी ज्यादा प्रभावित किया है।
Just over a year ago, I biked up the hill, and now, uh, now I can't even get on a bike.
अड़तीस साल की नताली को कभी अस्पताल में भर्ती नहीं होना पड़ा था, लेकिन अब उन्हें लॉन्ग कोविड है और वो इतनी कमजोर हो गई हैं कि काम पर भी नहीं जा सकती।
I was fit, I was
मैं फिट थी, एक्टिव थी, दौड़ सकती थी, कितनी भी दूरी पैदल तय कर सकती थी, लेकिन अब केवल 200 मीटर ही पैदल चल पाती हूँ। मैंने अपने कॉन्ट्रैक्टर से घर की सीढ़ियों पर रेलिंग लगाने को कहा है, क्योंकि कई बार बिना सहारे मैं चढ़ नहीं पाती।
times
So you're fitting out your
तो आप अपने घर को विकलांगों जैसा बनवा रही हैं?
disabilities?
at my
मैंने सोचा था कि जब मैं 70-80 साल की हो जाऊंगी तब ये सब करवाऊंगी।
80s.
एमआरआई स्कैन में पता चला कि नताली की रीढ़ को नुकसान पहुंचा है,
You okay, Natalie?
लेकिन कोविड संक्रमण से ऐसा कैसे हुआ, इसका अब तक पता नहीं चल पाया है।
They may complain of fatigue
कई लोग थकान, चक्कर आना, धड़कन तेज होना या तेज हृदय गति की शिकायत लेकर आते हैं। अक्सर वो बताते हैं कि उनकी याददाश्त कमजोर हो गई है, जिससे किसी चीज पर ध्यान केंद्रित करने में भी दिक्कत होती है।
or concentrating.
10 weeks ago, I couldn't get out of bed.
एली चौवन वर्ष के हैं, जिनकी पूरी ताकत खत्म हो चुकी है। कोविड से उनकी याददाश्त, दिमाग और आंखों की रोशनी को नुकसान पहुंचा है, लेकिन अस्पताल में पाँच महीने बिताने के बाद और मौत को बिल्कुल करीब से देखने के बाद वो खुद को खुशनसीब मानते हैं।
I call myself the miracle boy. I've been through something,
मेरे साथ चमत्कार हुआ है। मैं बेहद मुश्किल परिस्थिति से बचकर बाहर आया हूँ। मैं बाल बाल बचा हूँ।
flicked the switch.
कोविड में दस में से एक मरीज में संक्रमण के तीन महीने बाद भी कोई न कोई लक्षण रह जाता है। कई लोग समय के साथ ठीक हो जाते हैं। नताली का कहना है कि ये बीमारी उन्हें ज्यादा समय तक दूर नहीं रख पाएगी और वो जल्दी ही अपने मरीजों को सामने से देख पाएंगी।
और वहीं अमेरिका में कोरोना वायरस से पैदा हुए बुरे हालात के बीच फूड बैंक ने आने वाले समय में खाने की कमी होने की आशंका जाहिर की है। और इस बीच कोरोना वायरस से लड़ने के लिए अमेरिकी कांग्रेस ने करीब 900 अरब डॉलर के एक बहुत बड़े राहत पैकेज को भी मंजूरी दे दी है। और अब बात यूरोप की यहाँ पे कर लेते हैं। यूरोपीय संघ ने अपने सदस्य देशों के लिए फाइजर बायोटेक की कोरोना वैक्सीन को मंजूरी दे दी है। संघ के 27 देशों में अब ये वैक्सीन दी जा सकेगी। ब्रिटेन और अमेरिका में पहले ही इसका टीकाकरण शुरू हो चुका है। अब इन देशों के करीब 45 करोड़ नागरिकों को भी ये वैक्सीन रविवार से मुहैया हो सकेगी।
इसके अलावा कोरोना वायरस के नए वेरिएंट के खतरे के बीच कई और देश लगातार ब्रिटेन से आने वाली फ्लाइट्स पर रोक लगा रहे हैं। कुल मिलाकर अब 40 से ज्यादा देश ब्रिटेन से आवाजाही पर प्रतिबंध लगा चुके हैं, जिनमें भारत, श्रीलंका और हांगकांग जैसे देश शामिल हैं। लेकिन विशेषज्ञों ने कहा है कि अभी इस बात के कोई सबूत नहीं मिले हैं कि जिससे ये साबित हो सके कि ये कोरोना वायरस के मूल रूप से कहीं ज्यादा घातक है। और रविवार को फ्रांस ने ब्रिटेन से लगने वाली अपनी सीमा को 48 घंटों के लिए बंद कर दिया था। डोवर बंदरगाह से लॉरी और बोट्स की आवाजाही रोक दी गई थी और यहां पर करीब डेढ़ हजार लॉरियां फंसी हुई हैं। ड्राइवर्स को अपनी गाड़ियों में ही सोना पड़ रहा है। कईयों को डर है कि वो क्रिसमस सेलिब्रेशंस के लिए वक्त पर अपने परिवार के पास नहीं पहुंच पाएंगे। लेकिन फ्रांसीसी सरकार ने आश्वासन दिया है कि जल्द ही आवाजाही पर लगी इस रोक को हटा लिया जाएगा।